नमस्कार, naya raasta अध्याय छः। देखिए, हमने अध्याय पाँच में पढ़ा था कि कैसे मीनू के पिताजी हॉस्टल जाते हैं और उससे मिल करके वापस वो एक घंटे बाद ही चले जाते हैं। लेकिन मीनू को अपने घर की सारी बातें, जो स्नेह, प्यार सब कुछ था, वो वापस से ताज़ा हो जाता है। उसे वापस से अपने घर की याद आने लगती है। अब उसके की कहानी, उसके आगे की कहानी को हम लोग अध्याय छः में पढ़ेंगे। अध्याय छः में देखिए, अब माया राम जी के घर की बात हो रही है यहाँ पे। तो माया राम यानी जो अमित के पिताजी थे, माया राम जी के घर में चर्चा का विषय था धनीमल जी व उनकी बेटी सरिता। अमित की माँ के मुंह से तो हमेशा धनीमल जी की ही प्रशंसा सुनाई देती थी। धनीमल यानी जो सरिता के पिताजी थे, जो पैसे वाले थे। परंतु अमित को इन सब बातों में कोई रुचि नहीं थी, यानी कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। अमित धनी घर की लड़की से शादी करके स्वयं को बेचना नहीं चाहता था। आखिर उसका भी तो कोई स्वाभिमान है। अभी हाल में ही उसने एक फैक्ट्री लगाई है। ईश्वर की कृपा से पैसे की कमी भी नहीं, फिर सब पैसे वाले घर की लड़की क्यों लेना चाहते हैं? मीनू का भोला भाला सांवला सलोना चेहरा पहली नजर में ही अमित का दिल मोह गया था। कितना बुरा लगा था उसे जब मीनू के लिए मना किया मना किया गया था। पर उसके अंदर इतनी हिम्मत कहाँ कि अपनी माँ और पिताजी के सामने बोल सके। डर के मारे बेचारा कुछ नहीं बोल सकता था कि मैं मीनू से शादी करना चाहता हूँ, है। एक दिन उसने माँ के सामने कहने का साहस किया था, यानी हिम्मत किया कि माँ, तुम सरिता से ही मेरी शादी क्यों करना चाहती हो? क्या तुमने उसे देखा है जो तुम इतनी उतावली हो उसे घर में लाने के लिए? तो माँ ने क्या बोला था, नहीं मैंने उसे देखा नहीं है, परंतु उसका फोटो तो अच्छा है, क्या बुरी है देखने में? ऐसा माँ ने जवाब दिया था। तो अमित बोलता है, माँ मीनू में भी क्या कमी है देखने में, ठीक ही है, फिर पढ़ी लिखी है, उसे खानदान अच्छे खानदान की है, और सबसे बड़ी बात तो यह है कि सारे काम करने में चतुर है। माँ, मुझे पूरा विश्वास है कि मीनू एक कुशल गृहिणी के रूप में घर को संभाल सकेगी। अरे अमित, लगता है मीनू ने तुम्हें पूरी तरह से आकर्षित कर लिया है, पता नहीं सरिता में क्या कमी दिखाई दे रही है तुझे, ऐसा माँ ने बोला। तो अमित बोलता है, माँ बात सरिता के अंदर कमी की नहीं है, पर माँ जब आपने मीनू को देखने के बाद मना किया तब उन सबके दिल पर क्या बीती होगी। अमित कुछ उदास सा हो गया ऐसा बोल करके। सही बात है ना, अगर आप किसी लड़की को देख करके छोड़ते हो, मना कर देते हो, और क्यों? इसलिए क्योंकि पैसे की के कारण आप ऐसा कर रहे हैं, तो ये तो बुरी बात है। तो अमित की माँ बोलती है, बस इतनी सी बात सोच रहा है अमित, तो तुम हमारे एकमात्र पुत्र हो, यानी इकलौते पुत्र हो।
एक ही बहू घर में आनी है, दो चार जगह से पसंद करके ही तो ली जाएगी। और फिर शादी गुड्डे गुड़िया का खेल तो नहीं है जो जब चाहे शादी कर ले और जब चाहे छोड़ दे। जिंदगी में एक बार ही होता है विवाह, माँ ने ऐसा गर्दन हिलाते हुए कहा। तो अमित बोलता है, मैं भी तो यही कह रहा हूँ माँ कि शादी जिंदगी में एक बार ही होती है। इतने बड़े घर की लड़की आकर तुम्हें आराम दे सकेगी क्या? तुम्हारे कार्यों में मदद कर सकेगी? यानी जो घर के झाड़ू पोछा बर्तन खाना ये सब होते हैं भाई, क्या मदद करेगी जब उनके यहाँ नौकर चाकर हैं तो क्या आपके यहाँ करके वो करेंगी? मुश्किल लगता है ना ये सारी चीज़ें। तो यदि बहू काम नहीं करेगी तो क्या हुआ? ठीक है, ऐसा माँ बोलती है कि ठीक है भाई, बहू अगर काम नहीं करेगी, बड़े घर की है तो क्या हुआ, नौकर रख लेंगे हम लोग। क्या ज़रूरत है कि घर क्या ज़रूरत है कि बहू घर में आकर काम करे? और फिर सरिता बड़े घर की लड़की है, उसे काम करना कहाँ आता होगा, घर में नौकर ही काम करते होंगे, ऐसा माँ बोलती हैं। तो फिर अमित बोलता है, तुम सब समझती हो, जानती हो माँ, देखती नहीं मौसी की हालत। बड़ी मौसी ने अपने इकलौते बेटे के लिए बहुत बड़े खानदान की सुंदर सी लड़की ली, देख लिया उस सुंदर सलोनी बहू ने क्या हालत बना रखी है मौसी जी की। अमित ने माँ को ऐसा समझाते हुए कहा। तो माँ बोलती है, हाँ वो तो है। माँ ने कुछ सोचते समझते हुए ऐसे उत्तर दिया। तो मौसी जी ही घर का सारा काम करती रहती हैं, ऐसा अमित बोलता है कि जो हमारी मौसी हैं वही हमेशा सर का घर का सॉरी घर का सारा काम करती रहती हैं। यदि किसी काम के लिए अपनी लाडली बहू से कहती भी हैं तो वह यही उत्तर देती है, माँ जी मुझे नहीं आता यह काम, मैंने तो अपने घर में कभी काम किया ही नहीं है। हमारे घर में तो कई कई नौकर रहते हैं, इसलिए हमें काम करने की आदत नहीं है। घर के काम से कोई मतलब नहीं रहता उनकी प्यारी बहू को। वैसे हाँ, क्लब जाने में उसे कोई परेशानी नहीं होती, ऐसा अमित अपनी माँ से कह रहा है। अब तो वह एक बच्चे की माँ भी बन गई है, पर उसे तो अपना क्लब ही प्यारा है। बच्चे को भी मौसी के ऊपर ही छोड़कर चली जाती है। माँ, एक दिन मैं मौसी के घर गया था, मौसी जी को तेज बुखार था, परंतु उस बुखार में ही वे घर का सारा काम कर रही थी और साथ ही उस छोटे बच्चे को भी संभाल रखा था। मुझे तो बहुत अधिक दया आ रही थी मौसी जी पर। अमित ने अपने विचार माँ के सामने प्रकट किए। इस प्रकार से अमित अपनी सारी बातों को माँ के सामने कहता है कि उसकी मौसी की हालत किस प्रकार हो गई है उस बड़े घर की बहू के कारण जो मौसी जी ने अपने घर लाया है।
तो अमित की बातें सुनकर माँ को यह आभास सा होने लगा कि न जाने बड़े घर की लड़की उनके घर में आकर एक अच्छी बहू के रूप में रह सकेगी कि नहीं रह, नहीं रहेगी। अभी उन दोनों की बातों का सिलसिला चल ही रहा था कि इतने में बाहर एक कार आकर रुकी। धनीमल जी ने उस कार से उतरकर घर के अंदर प्रवेश किया। अब देखिए क्या होता है, अभी दोनों यानी माँ और बेटे दोनों बात कर ही रहे थे कि इधर धनीमल जी कार से उतरते हैं। अब देखिए क्या होता है आगे। उनके पीछे पीछे उनका ड्राइवर फल की पेटी लिए आ रहा था। घर में अमित के पिताजी नहीं थे, इसलिए अमित ने उनकी कुशल क्षेम पूछकर उन्हें सम्मान के साथ बिठाया। या यानी कि घर में अमित के पिताजी नहीं थे तो अमित ने क्या किया, जैसे मेहमानों का खातिरदारी किया जाता है उस प्रकार से अमित ने उनका हालचाल पूछा और उनको सम्मान के साथ बिठाया। पिताजी की अनुपस्थिति में उसका ही कर्तव्य था कि वह घर आए मेहमान का स्वागत करे। धनीमल जी के साथ आई फल की पेटी अमित को एक आंख भी नहीं भा रही थी। वह समझता था कि वे अपने पैसे का जादू डालकर सबको मोह लेना चाहते हैं। जब अभी रिश्ता पक्का नहीं हुआ तो फल किस बात के? अमित से रहा नहीं गया। उसने धनीमल जी से पूछ ही लिया, ये फल क्यों ले आए हैं आप? इस सब की क्या ज़रूरत थी? तो धनीमल जी बोले, बेटे कश्मीर से चार पेटी सेब मंगाए थे, मैंने सोचा एक पेटी अमित बेटे के घर भी ले चले। खाकर देखो बेटे, बहुत मीठे सेब हैं। उनके यह बात सुनकर अमित को क्रोध सा आ गया। इससे पहले कि वह कुछ जवाब देता, पिताजी ने कमरे में प्रवेश किया। पिताजी के आते ही अमित उठकर बाहर चला गया और माँ के पास आकर बैठ गया। माँ ने उसका उदास चेहरा देखकर पूछा, बेटे क्या बात है, इतने उदास क्यों हो गए हो? तो अमित बोलता है, माँ अभी कोई बात नहीं हुई है, रिश्ता तय नहीं हुआ है और धनीमल जी फल की पेटी लेकर आए हैं। कहते हैं कश्मीर के मीठे सेब हैं, जैसे कभी हमने मीठे सेब खाए ही नहीं हैं। अमित गुस्से में बोलता रहा। माँ ने उसे समझाते हुए देखिए क्या कहा कि इसमें इतना गुस्सा होने की क्या बात है, जब संबंध जुड़ जाता है तब खाली हाथ नहीं जाते हैं, ऐसा ही उन्होंने किया है, इतना गुस्सा करने से क्या फ़ायदा है। तो अमित बोलता है, अच्छा माँ, तो तुम भी उनके पक्ष में ही बोल रही हो, ठीक है, तो तुम सबने सरिता को इस घर में लाने की ही ठान रखी है। गुस्से में बड़बड़ाता हुआ अमित सामने रखा समाचार पत्र देखने लगता है, यानी जो न्यूज़पेपर उसके सामने रखा हुआ था वो गुस्से में बड़बड़ाता रहता है, बड़बड़ बड़बड़, और न्यूज़पेपर को उठा करके देखने लगता है। धनीमल जी उस दिन सरिता को दिखाने के लिए तिथि निश्चित करने आए थे। उस दिन पता है धनीमल जी क्यों आए थे? वो डेट फिक्स करना चाहते थे कि आप लोग कब सरिता को देखने के लिए आ रहे हैं। और तो हमारा यहाँ पर अध्याय छः समाप्त हुआ। आगे की स्टोरी को जानने के लिए अगला वीडियो ज़रूर देखें। धन्यवाद।